हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि अच्छे और बिल्कुल स्वस्थ होंगे। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Modern history, जो कि ये Mahesh Kumar Barnwal sir का एनसीईआरटी का ऑब्जेक्टिव जो बुक है उसी से हम लोगों ने यहाँ पे लिया है। ठीक है, इसका ऑलरेडी हम लोगों ने बहुत चीज़ें पढ़ रखा है। मैंने आपको इसका इंडियन पॉलिटी ख़त्म कराया, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, प्राचीन भारत और मध्यकालीन भारत को भी हम लोगों ने पढ़ लिया। इन दो हिस्ट्री को कंप्लीट करने के पश्चात आज हमारा ख़त्म हो जाएगा आधुनिक भारत। तो उम्मीद करता हूँ कि इससे पहले कि आपने सारा वीडियो को ज़रूर देखा होगा इन सीरीज़ को। अगर आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में ही मैंने लिंक दे रखी है, आप वहाँ से भी सारे सीरीज़ को देख सकते हैं, सारे वीडियो को देख सकते हैं। क्योंकि इस बुक में जो क्वेश्चंस दिए गए हैं वो बिल्कुल एग्जाम्स के इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स के ओरिएंटेड है, तो आप सारे क्वेश्चंस को अच्छे से ज़रूर फॉलो करें। तो चलिए बातें बहुत हो गई, इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा क्योंकि Modern history से ज़्यादा क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाते हैं अक्सर एग्जाम्स में। तो चलिए हम शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन ये बनता है कि वास्को डी गामा कालीकट किस वर्ष आया था। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, सही आंसर यहाँ पे आपको याद रखना है चौदह सौ अंठानवे में। ठीक है, सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे में भारत के पश्चिमी तट स्थित कालीकट बंदरगाह पर यह पहुंचा हुआ था। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और इससे जुड़ी कुछ छोटी सी पॉइंट है आपको ये याद रखना है, जैसे कि पूछा जा सकता है कि इसने भारत और यूरोप के बीच एक नए समुद्री मार्ग केप ऑफ गुड होप की खोज की थी। कालीकट के तत्कालिक जो हिंदू शासक थे वो कौन थे? जुमोरिन थे, जिन्होंने वास्को डी गामा का स्वागत किया था। तो यहाँ से दो क्वेश्चंस डेफिनेटली पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखना है। नेक्स्ट वन है कि लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय भारत का मुगल बादशाह कौन था। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार ये पेपर में रिपीट हुआ है। तो सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए, अकबर था उस समय का शासक। नेक्स्ट वन बनता है कि भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है। भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक अल्बुकर्क को माना जाता है, ऑप्शन बी करेक्ट है। मैं आपको बता दूं कि इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप या फिर हमारे वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल फ्री में मैंने आपको ऑलरेडी सारे पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया है। तो अगर आपने नहीं डाउनलोड किया तो जाकर के डाउनलोड करके सारे एक्सप्लेनेशन को भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए क्या है कि मुगल दरबार में सन सत्रह सौ सत्रह में भेजे गए अंग्रेज दूत मंडल का प्रमुख कौन था जिसने मुगल सम्राट फर्रुखसियर से शाही फरमान प्राप्त किया था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा जॉन सरमन, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। तो आज की इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक छोटा सा अपडेट मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। Unacademy आपके लिए लायक लेकर आया है Free Plan, जिसमें आपको मिलेंगे बिहार के टॉप एडुकेटर्स के साथ पढ़ने का मौका, और इसमें आपको बहुत कुछ मिलेंगे, जैसे तीन सौ प्लस Free Live classes मिलेंगी, साथ ही साथ आपको वीकली फ्री मॉक टेस्ट और Quizzes भी मिलेंगे, और साथ ही साथ आपको बीस हज़ार से प्लस क्वेश्चंस मिलेंगे, और इसके साथ भी बहुत कुछ। नेक्स्ट वन ये बनता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी का आरंभिक नारा क्या था। तो ध्यान रखेंगे आरंभिक नारा था भूभाग नहीं व्यापार, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन ये बनता है कि विलियम हॉकिंस किसके शासनकाल में मुगलों के पत्तनों पर व्यवसाय का अधिकार प्राप्त करने के लिए मुगल दरबार में आए थे। तो ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे, जहांगीर। ठीक है, जहांगीर।
और ध्यान आपको ये रखना है कि हॉकिंस को ही जहांगीर ने इंग्लिश खा की उपाधि दी थी, ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न कि निम्नलिखित में से किसे भारत में फ्रांसीसी कंपनी का संस्थापक माना जाता है? फ्रांसीसी कंपनी का संस्थापक किसे माना जाता है? तो सही आंसर होगा कोलबर्ट को, राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट वन बनता है कि प्रथम कर्नाटक युद्ध का कौन सा तत्कालिक कारण था? प्रथम कर्नाटक युद्ध का तत्कालिक कारण था अंग्रेजों द्वारा फ्रांसीसी जहाज़ों का अधिग्रहण, ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट वन है कि डचों ने बंगाल में कौन सा कारखाना स्थापित किया था? डचों ने बंगाल में कौन सा कारखाना स्थापित किया था? तो सही आंसर होगा पिपली, ठीक है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। सन 1627 में डचों की बंगाल में प्रथम कंपनी पिपली में स्थापित हुई थी। और एक लाइन आप लास्ट में ये भी याद रखेंगे कि डचों द्वारा निर्मित जो दुर्ग था, फोर्ट था, उसको गुस्ताबुल फोर्ट के नाम से जाना जाता था, ये इंपॉर्टेंट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि सत्रहवीं शताब्दी में अंग्रेजों द्वारा यूरोप को निर्यात की जाने वाली कौन सी वस्तु नहीं थी? तो वो वस्तु थी चाय, ठीक है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में अंग्रेजों की फ्रांसीसी चुनौती का अंत किस युद्ध से हुआ? फ्रांसीसी चुनौती का युद्ध जो अंत हुआ वो हम कह सकते हैं कि वांडीवास के युद्ध, ठीक है, वांडीवास का युद्ध कब हुआ था? 22 जनवरी 1760 ईस्वी में। नेक्स्ट प्रश्न है कि मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर जो था वो कह सकते हैं कि मुर्शिद कुली खां, ऑप्शन बी सही है। ये भी पूछा जा सकता है कि किसके द्वारा, तो ध्यान रखेंगे कि मुर्शिद कुली खां को सर्वप्रथम 1717 ईस्वी में फर्रुखसियर द्वारा बंगाल का अंतिम गवर्नर सूबेदार नियुक्त किया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस युद्ध के द्वारा भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व की स्थापना की शुरुआत हुई? ब्रिटिश प्रभुत्व की स्थापना जो हुई वो कह सकते हैं कि प्लासी का युद्ध 23 जून सत्रह सौ सत्तावन का ये युद्ध हुआ था, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट वन है कि निम्नलिखित में से किसे स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक कहा गया? स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक कहा गया था रॉबर्ट क्लाइव, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन है कि बंगाल के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का नवाब था मीर जाफर, बी सही होगा। नेक्स्ट वन बनता है कि सिराजुद्दौला ने 1756 ईस्वी में अंग्रेजों को हराकर के किस शहर पर अधिकार प्राप्त कर लिया था? तो सही आंसर है कोलकाता। नेक्स्ट वन बनता है कि ब्लैक होल जो घटना है का विवरण हमें एक अंग्रेज से प्राप्त होता है, वह कौन था? ब्लैक होल की घटना किसे कहते हैं? जो 20 जून 1756 को कोलकाता में हुआ था, ठीक है। और इसमें क्या हुआ था कि बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला ने 18 फीट लंबे तथा 14 फीट और 10 इंच चौड़े कमरे में 146 के करीब, आ, ये डाटा थोड़ा अलग अलग हो सकता है, 146 अंग्रेज कैदियों को बंद कर दिया गया था, जिसके अगली सुबह क्या हुआ था कि करीब उसमें 23 लोग ही जीवित बचे थे। तो इसी को कहा गया था कि काल कोठरी की घटना या फिर ब्लैक होल की, जो कि ट्रेजेडी ऑफ ब्लैक होल, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और इस घटना का विवरण किसके द्वारा दिया गया था? तो हालवेल के द्वारा, ऑप्शन सी को टिक करेंगे।
नेक्स्ट प्रश्न है कि मुर्शिद कुली खान ने ढाका से अपनी राजधानी कहाँ स्थानांतरित की थी? मुर्शिदाबाद, ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट प्रश्न है कि मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से कहाँ स्थानांतरित की? मीर कासिम ने राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर में स्थानांतरित की, ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट वन देखिए क्या है कि किस शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की थी? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा शाह आलम द्वितीय। नेक्स्ट प्रश्न है कि 1765 में बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी प्रदान किए जाने के बाद अंग्रेज सर्वप्रथम किस पर्वतीय जनजाति के संपर्क में आए? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा खासी, ठीक है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। इस बुक का एक्सप्लेनेशन प्राप्त करने के लिए आप जाकर के इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं हमारे वेबसाइट पे। मैं इसका जस्ट अपलोड कर दूंगा वीडियो अपलोड करने के बाद, ठीक है। देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा कि महाराजा रणजीत सिंह के राज्य की राजधानी क्या थी? तो सही आंसर होगा लाहौर, ठीक है, लाहौर। और यहाँ पे आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि इन्होंने कब महाराजा की उपाधि धारण की थी, तो 1801 में, ठीक है, रणजीत सिंह ने महाराजा की उपाधि दी थी, ये आपको ध्यान रखेंगे। रणजीत सिंह के राज्य में शामिल था, सम्मिलित था, रणजीत सिंह के राज्य में सम्मिलित था श्रीनगर, ऑप्शन डी सही होगा। देखिए इसके बारे में छोटा सा नोट यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं कि इनके साम्राज्य के अंतर्गत निम्नलिखित क्षेत्र सम्मिलित थे: लाहौर, अमृतसर, अटक, मुल्तान, बारी दोआब, पेशावर, श्रीनगर एवं कश्मीर, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। इस Free Plan को एक्टिवेट करने के लिए आपको डाउनलोड करना है Unacademy का लर्निंग ऐप, जो कि मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद अपना गोल सेलेक्ट करके आप हमारे रेफरल कोड का यूज़ कर सकते हैं NIRANJAN10, ठीक है। सिर्फ इतना ही नहीं फ्रेंड्स, आप Unacademy पर जो कि प्लस सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं, जिसके बहुत सारे फ़ायदे हो सकते हैं और आप अपनी तैयारी को काफ़ी अच्छे तरीके से, कंप्लीट तरीके से पूरी कर सकते हैं, जो कि आपको इतनी सारी चीज़ें मिल जाएगी एक जगह, ठीक है। तो हो गई ना पूरी तैयारी एक ही जगह पर। और साथ ही मैं आपको बता दूं कि आप वीडियो को डाउनलोड भी कर सकते हैं ताकि आप आगे जब चाहो आप देख सकते हो। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि टीपू सुल्तान की मृत्यु कब हुई थी? तो टीपू सुल्तान की मृत्यु 1799, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। और टीपू सुल्तान को मैसूर का शेर कहा जाता था। देखिए नेक्स्ट प्रश्न ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने कहा था कि ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सब धर्म को एक निगाह से देखूं, इसलिए उन्होंने दूसरी आंख की रोशनी ले ली। ये जो बात कही गई थी महाराजा रणजीत सिंह की कही गई थी, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि कार्नवालिस ने टीपू सुल्तान के विरुद्ध जो त्रिदलीय गुट बनाया उसमें शामिल थे। त्रिदलीय गुट जो बना था उसमें शामिल कौन-कौन से थे? अंग्रेज, निज़ाम और मराठा, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट वन ये बनता है कि मद्रास का गवर्नर कौन था जिसने टीपू सुल्तान के साथ मंगलौर की संधि की थी? देखिए मैं आपको बता दूं कि इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा लॉर्ड मेकार्टनी, ठीक है, ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन था?
तो यहाँ पे ध्यान देना कि इस क्वेश्चन में भारतीय लगा हुआ है, ठीक है, तो भारतीय लगा है तो यहाँ पे कह सकते हैं कि सी राजगोपालचारी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स था, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि सबसे अधिक समय तक भारत का वायसराय कौन था? सबसे अधिक समय तक भारत का वायसराय जो थे वो कह सकते हैं लॉर्ड कर्जन। देखिए निम्नलिखित में से यहाँ पे बात की जा रही है, अगर हम एक्चुअली में देखें तो मैं आपको बता दूं कि सबसे अधिक वायसराय का जो कार्यकाल रहा वो था लॉर्ड लिनलिथगो का। भारत में सर्वाधिक समय तक रहने वाले जो वायसराय थे लॉर्ड लिनलिथगो थे, जो कि 1936 से लेकर के 44 तक। और अगर कर्जन की बात करें तो कर्जन मात्र कह सकते हैं कि 1899 से लेकर के आ, ये कि 1905 तक था, तो ये आपको याद रखना है, लेकिन इनसे ज़्यादा उनका था लॉर्ड लिनलिथगो का। नेक्स्ट वन है कि महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री घोषित किया गया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा अठारह सौ अंठावन ईस्वी में, ऑप्शन बी सही, सॉरी ऑप्शन ए सही है। देखिए इनके बारे में काफ़ी अच्छे तरीके से आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री अठारह सौ अंठावन में घोषित किया गया और 1 जनवरी अठारह सौ सतहत्तर में आयोजित किए गए दिल्ली दरबार में इन्हें कैसर ए हिंद की उपाधि प्रदान की गई थी। तो ये थोड़ा सा आपको इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि भारत का अंतिम वायसराय कौन था? भारत का अंतिम वायसराय था लॉर्ड माउंटबेटन। नेक्स्ट है कि अठारह सौ अंठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में किसने पढ़ करके सुनाया था? तो सही आंसर होगा लॉर्ड कैनिंग, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहाँ पर स्थित है? लॉर्ड कॉर्नवालिस का जो कब्र है वो गाजीपुर में स्थित है, सही आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट वन बनता है कि किस कंपनी ने सर्वप्रथम भारत में रेल यात्रा प्रारंभ की थी? किस कंपनी ने सर्वप्रथम भारत में रेल यात्रा प्रारंभ की थी? तो Great Indian Peninsula Railway, option B सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि जब नेपोलियन की शक्ति के सामने यूरोप के साम्राज्य धाराशाही हो रहे थे तब किस गवर्नर जनरल ने भारत में ब्रिटिश पताका फहराए रखी? तो सही आंसर होगा लॉर्ड वेलेजली, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन बनता है कि किस वायसराय की हत्या अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में एक दंडित अपराधी द्वारा की गई थी? तो सही आंसर होगा लॉर्ड मेयो। और इनके समय की सबसे महत्वपूर्ण घटना आपको याद रखना है कि भारत की प्रथम जो जनगणना स्टार्ट हुई थी अठारह सौ बहत्तर में, ठीक है, अठारह सौ बहत्तर में, लेकिन नियमित रूप से जो अठारह सौ इक्यासी से स्टार्ट हुआ था लॉर्ड रिपन के समय से। तो नियमित रूप से क्वेश्चंस में पूछे तो वहाँ पे आपको इक्यासी लॉर्ड रिपन के समय से, लेकिन भारत में प्रथम जनगणना पूछे तो अठारह सौ बहत्तर लॉर्ड मेयो के समय में, ठीक है। चलिए, आंग्ल नेपाल युद्ध किसके शासनकाल में हुआ था? तो देखिए आंग्ल नेपाल युद्ध जो हुआ था अठारह सौ चौदह से सोलह के बीच हुआ था और ये सुगौली की संधि के तहत समाप्त हुआ। उस समय भारत के जो गवर्नर जनरल थे लॉर्ड हेस्टिंग्स थे, क्योंकि लॉर्ड हेस्टिंग्स का शासनकाल जो था अठारह सौ तेरह से लेकर अठारह सौ तेईस तक था, तो ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट वन बनता है कि किस गवर्नर जनरल ने भारत में दास प्रथा को समाप्त किया था? दास प्रथा को समाप्त किया था लॉर्ड एलेनबरो ने, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध किसके किससे संबंधित है? तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध का संबंध लॉर्ड हेस्टिंग से है, ऑप्शन सी को टिक करेंगे, क्योंकि तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध का समय था 1817 से 18, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि निम्नलिखित में से अवध का ब्रिटिश रेजी, रेजिडेंट कौन था जब अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हुआ? तो सही आंसर होगा James Outram, option A correct है। नेक्स्ट प्रश्न कि भारत में स्थानीय स्वशासन किसके द्वारा प्रारंभ की गई थी? स्थानीय स्वशासन का जनक के रूप में लॉर्ड रिपन को जाना जाता है, बी करेक्ट है। नेक्स्ट प्रश्न है कि सती प्रथा पर प्रतिबंध किसने लगाया? सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया गया था लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा, जो कि राजा राम मोहन राय के साथ में ये मिलकर के कार्य किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से किसने सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी? सहायक संधि स्वीकार नहीं की गई थी इंदौर के होलकर ने स्वीकार नहीं की थी। नेक्स्ट बनता है कि ब्रिटिश भारत की राजधानी का कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित किसके शासनकाल में हुआ था? तो ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा लॉर्ड हार्डिंग के समय में। नेक्स्ट वन बनता है कि प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में पारित हुआ? यहाँ पे जितने भी सारे क्वेश्चंस लॉर्ड से संबंधित दिए गए वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर पेपर में आपको देखने को ये मिलता रहता है। लॉर्ड कर्जन यहाँ पे सही आंसर हो जाता है। देखिए यहाँ से जो भी पॉइंट्स यहाँ पे दिख रहे हैं आप वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे अठारह सौ निन्यानवे में सर एटोनी मैकडोनाल्ड की अध्यक्षता में अकाल आयोग, 1901 में सर कॉलिन मानफ्रिक की अध्यक्षता में सिंचाई आयोग, उसी तरह से 1902 में सर एंड्रूज फ्रेजर की अध्यक्षता में एक पुलिस आयोग के गठन किया गया। इसी तरह से आप बाकी चीज़ों को भी पढ़ सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण घटना बंगाल का विभाजन 1905 में इन्हीं के समय में हुआ था, लॉर्ड कर्जन के समय में, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि 1802 में बसीन की संधि पर हस्ताक्षर किसके मध्य हुए थे? बसीन की संधि पर हस्ताक्षर किसके मध्य हुए थे? तो अंग्रेजों और बाजीराव द्वितीय, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट बनता है कि स्तंभदारी बंदोबस्त, जिसको स्थायी बंदोबस्त भी कहते हैं, किसके द्वारा लागू किया गया था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा लागू किया गया था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 22 मार्च सत्रह सौ तिरानवे को स्थायी बंदोबस्त अथवा स्तंभदारी बंदोबस्त या फिर जमींदारी बंदोबस्त भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि सर थॉमस मुनरो किस भू राजस्व बंदोबस्त से संबंधित है? तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, रैयतवाड़ी बंदोबस्त से संबंधित है थॉमस मुनरो। अगला प्रश्न भी याद रखिएगा कि महालवाड़ी बंदोबस्त को किस क्षेत्र में लागू किया गया था? तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए, पंजाब में, ठीक है, पंजाब में लागू किया गया था। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि महा, जो महालवाड़ी व्यवस्था ये किसके द्वारा लागू किया था? सर्वप्रथम इसके सूत्रपात जो सर्वप्रथम थे हाल्ट मैकेंजी 1819 में, जो कि ये शुरू किया गया था। सारी चीज़ों को आप यहाँ पे देखिए पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ पे आप एक एक करके पॉइंट को पढ़ लीजिएगा। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि निम्नलिखित में से कौन दादा भाई नौरोजी के धन के निष्कासन सिद्धांत में विश्वास नहीं करता था? तो ये सही आंसर हो जाता है option D, sir Syed Ahmad Khan. Option D को टिक करेंगे। देखिए मैं आपको बता दूं कि मैंने जस्ट इसे कुछ दिन पहले ही, यानी करीब करीब एक हफ्ता पहले ही आपको 500 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू होता था सिर्फ और सिर्फ Modern history से, ठीक है। अगर आपने नहीं देखा, एक ही वीडियो में 500 क्वेश्चंस आपको दिए गए और ये ऐसे वैसे क्वेश्चंस नहीं थे। चाहे आप किसी भी एग्जाम्स में बैठिए, अगर इस 500 क्वेश्चन से अगर बाहर एक भी प्रश्न आपको देखने को मिल जाए तो आप मुझे कहना। Modern history 500 क्वेश्चन को आप डेफिनेटली पढ़ लीजिए, सब चीज़ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न ये कि poverty and un British rule in India नामक पुस्तक किसने लिखी है? ये पुस्तक लिखी गई थी दादा भाई नौरोजी के द्वारा। ये बहुत बार पेपर में रिपीट हुआ है। देखिए नेक्स्ट प्रश्न ये कह रहा है कि असम में सर्वप्रथम चाय कंपनी की स्थापना कब की गई थी? असम में सर्वप्रथम चाय कंपनी की स्थापना जो की गई थी अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में की गई थी, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि अठारह सौ सत्तावन के एक स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित प्रथम घटना थी। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन हम यहाँ पे सी को टिक करेंगे, सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट वन बनता है कि मंगल पांडे कहाँ के विप्लव से जुड़े हुए थे? तो मंगल पांडे जो थे वो बैरकपुर, ऑप्शन हम यहाँ पे ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन बनता है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो सही आंसर होगा लॉर्ड कैनिंग के समय में ये हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यपगत का सिद्धांत, जिसको डॉक्ट्रिन्स ऑफ लैप्स के नाम से भी जाना जाता है, किससे से संबंधित है? ये जो संबंधित है किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? लॉर्ड डलहौजी के द्वारा 1848 में स्टार्ट किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बिहार के विद्रोह का प्रमुख केंद्र था। बिहार में प्रमुख केंद्र था जगदीशपुर, ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट वन बनता है कि अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? बरेली विद्रोह का नेता कौन था? तो सही आंसर है खान बहादुर खान, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट वन है कि भारतीय स्वाधीनता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार कौन था? सरकारी इतिहासकार के रूप में एस एन सेन को जाना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का कट्टर दुश्मन था? अंग्रेजों के कट्टर दुश्मन मौलवी अहमदुल्ला साहब, ठीक है, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रसिद्ध उर्दू शायर मिर्जा गालिब का मूल निवास था। मिर्जा गालिब का मूल निवास था आगरा, ऑप्शन ए सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लेने की घोषणा कब की थी? ये घोषणा 1 नवंबर अठारह सौ अंठावन को की गई थी, ऑप्शन ए सही आंसर है। और इस घोषणा पत्र को इलाहाबाद में, जो कि लॉर्ड कैनिंग के द्वारा पढ़ करके सुनाया गया था, आपने उसके पहले भी इस क्वेश्चन को हम लोगों ने देखा था। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन असम में अठारह सौ सत्तावन के क्रांति का नेता था? असम में अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के नेता के रूप में जाने जाते हैं दीवान मनीराम दत्त, ऑप्शन ए सही होगा।
नेक्स्ट प्रश्न, अठारह सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में किस राजवंश ने अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता की? सर्वाधिक सहायता की गई थी ग्वालियर के सिंधिया के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि भारत का पहला समाचार पत्र कौन था? भारत का पहला समाचार पत्र the Bengal gazette, option A को टिक करेंगे, 1780 में जेम्स ऑगस्टस हिकी द्वारा शुरू किया गया था अंग्रेजी भाषा में। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि निम्न में से किसने सर्वप्रथम प्रेस सेंसरशिप लागू की थी? प्रेस सेंसरशिप लागू की गई थी लॉर्ड वेलेजली के द्वारा। नेक्स्ट वन है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसने रद्द कर दिया? किसने रद्द कर दिया था? लॉर्ड रिपन ने, ठीक है, लॉर्ड रिपन ने यहाँ पे रद्द कर दिया था, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। लागू किसने किया था? लॉर्ड लिटन ने लागू किया था, लेकिन रद्द किया गया था रिपन के द्वारा। नेक्स्ट वन बनता है कि फारसी साप्ताहिक मिरातुल अखबार किसने प्रकाशित किया? मिरातुल अखबार जो है किसने प्रकाशित किया था? राजा राम मोहन राय ने, ठीक है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। और मैं आपको बता दूं कि राष्ट्-, राष्ट्रीय प्रेस की स्थापना का श्रेय भी इन्हीं को दिया जाता है और इन्होंने सन 1821 में साप्ताहिक पत्र संवाद कौमुदी और 1822 ईस्वी में फारसी पत्र, फारसी का ये पत्र था जो कि मिरातुल अखबार इन्होंने प्र-, जो कि प्रकाशन करना स्टार्ट किया था। नेक्स्ट बनता है कि इंडियन मिरर अखबार का प्रकाशन कहाँ से हुआ था? इंडियन मिरर अखबार का प्रकाशन कलकत्ता से हुआ था, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि गदर पत्र का प्रथम अंक निम्नलिखित में से किस भाषा में प्रकाशित हुआ था? और ये था उर्दू भाषा में। नेक्स्ट प्रश्न है जो कि बहुत बार रिपीट होता है, अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना किसने की थी? अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना कह सकते हैं शिशिर कुमार घोष और मोतीलाल घोष, दो भाइयों ने मिलकर के की थी, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न ये बनता है कि बाल गंगाधर तिलक ने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के उद्देश्य से कौन सा समाचार पत्र शुरू किया था? ये शुरू किया गया था केसरी, ठीक है, ऑप्शन हम यहाँ पे बी को टिक करेंगे। बम्बई से अंग्रेजी भाषा में मराठा और मराठी भाषा में केसरी का प्रकाशन इन्होंने स्टार्ट किया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि हरिजन समाचार पत्र के संपादक कौन थे? हरिजन समाचार पत्र के संपादक थे गांधी जी, ठीक है, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। और मैं आपको बता दूं कि एक बार फिर से ऑलरेडी मैंने Modern history को पूरे टॉपिक वाइज पढ़ा रखा, आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर के चेक कर सकते हैं, करीब आपको 22 वीडियो मिल जाएगी जो कि अलग-अलग टॉपिक वाइज, ठीक है। तो आप वहां से अगर चाहते हैं पूरे डिटेल में पढ़ना तो, और वो भी बिल्कुल अच्छे अच्छे क्वेश्चंस के साथ, तो आप जाकर के हमारे प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न ये बनता है कि एक साप्ताहिक पत्रिका के रूप में यंग इंडिया का शुभारंभ किसने किया था? यंग इंडिया का स्टार्टिंग किया गया था होम रूल पार्टी ने, ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि स्वदेश वाहिनी के संस्थापक थे, स्वदेश वाहिनी के संस्थापक कौन थे? तो यहाँ पे सही आंसर होगा के रामकृष्ण पिल्ले, ऑप्शन हम यहाँ पे सी को टिक करेंगे।
नेक्स्ट वन बनता है कि द इंडियन ओपिनियन पत्र को निम्नलिखित में से किस भाषा में नहीं छापा जाता था? तो ये उर्दू भाषा में नहीं छापा जाता था, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न बनता है कि मराठी पाक्षिक पत्र बहिष्कृत भारत किसने प्रारंभ किया? तो बहिष्कृत भारत स्टार्ट किया गया था भीमराव अंबेडकर जी के द्वारा, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन बनता है कि 1920 में लाहौर से लाला लाजपत राय द्वारा कौन सा समाचार पत्र जो उर्दू समाचार पत्र का प्रारंभ किया गया था? तो सही आंसर यहाँ पे हो जाता है वंदे मातरम, ठीक है, वंदे मातरम। ध्यान रखेंगे पीपुल भी इन्हीं के द्वारा प्रकाशित किया गया था, लेकिन ये इंग्लिश था, ठीक है, ये इंग्लिश था। बाकी जो यहाँ पे ऊपर में देख रहे हैं वंदे मातरम ये उर्दू में था, तो ये आपको थोड़ा सा याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि किसके प्रयत्नों से बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई? प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना डी के कर्वे के द्वारा, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट बनता है कि कालिदास की प्रसिद्ध रचना अभिज्ञान शकुंतलम का सर्वप्रथम अंग्रेजी अनुवाद किसने किया था? ये अनुवाद किया गया था सर विलियम्स जोन्स के द्वारा, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि ब्रह्म समाज का सिद्धांत किस पर आधारित है? तो आपको पता है कि ब्रह्म समाज की स्थापना 20 अगस्त 1828 ईस्वी में राजा राम मोहन राय के द्वारा कलकत्ता में की गई थी। और मैं आपको बता दूं कि इसे सर्वप्रथम हिंदू धर्म का प्रथम सुधारवादी आंदोलन माना जाता है और ये जो है वो अद्वैतवाद पर आधारित है। ऑप्शन बी को टिक करेंगे। तो मैं आपको बता दूं कि इसे अद्वैतवादी हिंदुओं की संस्था भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न महापुरुषों में से कौन भारतीय राष्ट्रवाद का, राष्ट्रवाद का जो कि जनक कहलाता है? थोड़ी यहाँ पे थोड़ा सा ये मिस्टेक है, चलो इसको मैं थोड़ा सा इधर करता हूँ, देख सकते हैं आप, ठीक है। तो भारतीय राष्ट्रवाद का जनक कहलाता है, तो भारतीय राष्ट्रवाद का जनक किसे कहा जाता है? राजा राम मोहन राय, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रार्थना समाज का संस्थापक कौन था? ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट होता है। तो प्रार्थना समाज के संस्थापक के रूप में हम जानते हैं किसे? आत्माराम पांडुरंग, ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज 1875 ईस्वी में की स्थापना कहाँ की थी? तो इसकी स्थापना बंबई में की गई थी, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। और मैं आपको बता दूं कि ये भी आपको ध्यान रखना है कि जो इसका मुख्यालय था आर्य समाज, इसका 1877 में इसका मुख्यालय लाहौर में बनाया गया था। स्थापना 1875 में बम्बई में हुआ था, लेकिन 1877 में इसका मुख्यालय लाहौर में बनाया गया था, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए कि M C Setalvad, B N Rao तथा अलादी कृष्ण स्वामी अय्यर प्रख्यात सदस्य थे। तो सही आंसर होगा किसके सदस्य थे? Servant of India society, option हम डी को टिक करेंगे। भारत सेवक संघ या कह सकते हैं सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना 1905 में पूना में, जो कि गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट वन ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने 1872 में नेटिव मैरिज एक्ट को पारित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी?
तो सही आंसर हो जाता है Keshav Chandra Sen, option C correct होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए क्या है कि 19वीं सदी के प्रसिद्ध पारसी समाज सुधारक थे। पारसी समाज सुधारक थे कौन? तो Behramji M Mahalabari, Malabari, option D को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि बहुजन समाज का संस्थापक कौन था? बहुजन समाज का संस्थापक कौन था? ऑप्शन बी को टिक करेंगे, मुकुंद राव पाटिल। नेक्स्ट प्रश्न है कि पिछड़े वर्गों का उत्थान किसका मुख्य उद्देश्य था? पिछड़े वर्गों का उत्थान मुख्य, मुख्य उद्देश्य था सत्य शोधक समाज, ज्योतिबा फुले के द्वारा इसकी स्थापना 1873 में की गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है कि शारदा अधिनियम, ठीक है, शारदा अधिनियम के अंतर्गत लड़कियों एवं लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु क्रमशः कितनी निर्धारित की गई थी? ये जो निर्धारित किया गया था कितना किया गया था? तो 14 और 18, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन बनता है कि निम्न में से किस वर्ग को सर्वप्रथम पश्चिमी सभ्यता ने प्रभावित किया? तो सर्वप्रथम पश्चिमी सभ्यता ने प्रभावित किया था शिक्षित हिंद, शिक्षित हिंदू मध्यम वर्ग, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने कहा कि यदि भगवान अस्पृश्यता को सहन करते तो मैं उन्हें कभी भगवान नहीं मानूंगा? ये जो बात कही गई थी किसके द्वारा? तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा कही गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है कि थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किस की गई थी? मैडम एच वी ब्लावट्स्की के द्वारा। ऑप्शन हम यहाँ पे ए को टिक करेंगे 1875 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में नव हिंदूवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि थे। तो ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट हुआ है, स्वामी विवेकानंद सही आंसर होगा। अगला प्रश्न ये कह रहा है कि महाराष्ट्र के किस समाज सुधारक को लोकहितवादी कहा जाता था? लोकहितवादी के रूप में जाने जाते थे गोपाल हरि देशमुख, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन देखिए क्या है कि कलकत्ता के प्रसिद्ध प्रेसिडेंसी कॉलेज पूर्व हिंदू कॉलेज की स्थापना किसने की थी? ये जो स्थापना की गई थी राजा राम मोहन राय के द्वारा की गई थी, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए अगला जो प्रश्न है कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो स्वामी विवेकानंद, जिनका मूल नाम था नरेंद्र दत्त, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित प्रथम संस्था कौन थी? प्रथम संस्था के रूप में हम जानते हैं आत्मीय सभा, क्योंकि आत्मीय सभा की स्थापना इन्होंने 1814 से 15 में की थी कलकत्ता में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना की गई थी 1885 में, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट बनता है कि निम्नलिखित में से किसे भारतीय शांति के जनक के रूप में जाना जाता है? भारतीय शांति के रूप में लोकमान्य तिलक को जाना जाता है, ध्यान रखेंगे। वेलेंटाइन सिरोल ने इनको ये कहा था भारतीय भारत में अशांति का जन्मदाता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शेरे पंजाब के नाम से कौन मशहूर थे? शेरे पंजाब के रूप में लाला लाजपत राय जाने जाते थे। अगला प्रश्न ये कह रहा है कि 1928 में, सॉरी 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा।
नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? कांग्रेस के अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि कांग्रेस के नरम दल के नेताओं के आंदोलन की रणनीति क्या थी? तो सही आंसर हो जाता है राज वामबंध, ठीक है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न है कि 1906 में छः वर्ष के कारावास की सजा स्वतंत्रता संग्राम के किस उग्रवादी नेता को दी गई थी? ये जो मिली थी बाल गंगाधर तिलक को मिली थी। अगला प्रश्न कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने अभिव्यक्त किया था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर आऊँगा। ये बात की गई थी लखनऊ अधिवेशन 1916, ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक अल्पसंख्यकों का जनता का प्रतिनिधित्व बताते हुए उसका मजाक उड़ाया था? ये बात कही गई थी लॉर्ड डफरिन के द्वारा। नेक्स्ट वन बनता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की वर्ष अठारह सौ छियासी की अध्यक्षता किसने की थी? तो दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन बनता है कि कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन के पश्चात सुभाष चंद्र बोस और दक्षिणपंथियों का समस्त समस्त विवाद किस प्रश्न पर केंद्रित हो गया? ये केंद्रित हो गया था कांग्रेस कार्यकारिणी समिति के गठन को लेकर। नेक्स्ट वन बनता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थी? देखिए ध्यान दीजिएगा, पहली महिला अध्यक्ष की बात की जा रही है, इसलिए हम यहाँ पे बी को टिक करेंगे, डॉक्टर श्रीमती एनी बेसेंट, ठीक है। और अगर भारतीय पूछा जाता तो वहाँ पे हम सरोजिनी नायडू को टिक करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि 1934 में कांग्रेस समाजवादी पार्टी का गठन किसके द्वारा किया गया था? किया गया था जयप्रकाश नारायण और आचार्य नरेंद्र देव के द्वारा। ऑप्शन हम यहाँ पे बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने ऐतिहासिक 1932 के पूना समझौता पर हस्ताक्षर नहीं किया था? हस्ताक्षर किसने नहीं किया था? तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, महात्मा गांधी ने हस्ताक्षर नहीं किया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि पूना समझौता का संबंध था, पूना समझौता का संबंध क्या था? संवैधानिक प्रगति से, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अखिल भारतीय दलित वर्ग का संघ स्थापित किया गया था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है कि बंग भंग विरोधी यानी स्वदेशी आंदोलन का प्रारंभ कब हुआ था? स्वदेशी आंदोलन का प्रारंभ हुआ था 7 अगस्त 1905, ऑप्शन बी सही होगा। और इससे जुड़ी काफ़ी अच्छी अच्छी पॉइंट्स यहाँ पे लिखी गई, आप इसको अच्छे से पढ़ करके समझ सकते हैं, ठीक है। चलिए फिलहाल हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न ये कह रहा है कि बंगाल का विभाजन मुख्यतः किस किया गया था, बताइए मुख्यतः किया गया था क्यों? तो इसका कारण ये था कि बंगाली राष्ट्रवाद को दुर्बल करने के लिए, ठीक है, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि 1905 में बंगाल विभाजन किस वायसराय ने किया? तो देखिए मैं आपको ऊपर में ऑलरेडी बता चुका था कि इसके समय में सबसे महत्वपूर्ण घटना यही थी लॉर्ड कर्जन की।
अगला प्रश्न ये बनता है कि बंगाल के विभाजन के समय बंगाल का लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था? तो सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा option A sir Andrew Fraser. ठीक है, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि स्वदेशी आंदोलन के प्रारंभ का तत्कालिक कारण क्या था? तत्कालिक कारण था लॉर्ड कर्जन द्वारा बंगाल का विभाजन करना, तत्कालिक कारण यही था स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ होने का। नेक्स्ट वन बनता है कि मद्रास में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? मद्रास में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? चिदम्बरम पिल्ले, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि भारत की प्राचीन कला परंपराओं को पुनर्जीवित करने के लिए एक Indian society of oriental art की स्थापना किसने की थी? ये स्थापना की गई थी अवनींद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन बनता है कि दक्षिण अफ्रीका से लौटने के पश्चात गांधी जी ने प्रथम सफल सत्याग्रह कहाँ आरंभ किया? प्रथम सफल सत्याग्रह का आरंभ किया गया था चंपारण में, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन बनता है कि दक्षिण अफ्रीका में रहने की अवधि में महात्मा गांधी ने निम्न में से किस पत्रिका का प्रकाशन किया था? ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसको ध्यान रखिएगा, इंडियन ओपिनियन। ठीक है, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने 1920 ईस्वी के नागपुर में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव को प्रस्तावित किया था? असहयोग आंदोलन को प्रस्तावित किसके द्वारा किया गया था? तो यहाँ पे सही आंसर होगा सी आर दास, चित्तरंजन दास के द्वारा, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न ये कह रहा है कि स्वराज पार्टी का गठन किसकी असफलता के बाद हुआ? स्वराज पार्टी का गठन 1923 में हुआ था। ठीक है, ध्यान रखेंगे सी आर दास और मोतीलाल नेहरू जी के द्वारा। और मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि ये असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद हुआ था। निम्नलिखित में से खिलाफत आंदोलन का परिणाम क्या था? खिलाफत आंदोलन का परिणाम था हिंदू मुसलमान मतभेदों की कमी। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन 1919 के अध्यक्ष किसको चुना गया था? 1919 के जो अध्यक्ष बनाए गए थे वो महात्मा गांधी को बनाया गया था, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि पूर्ण स्वराज संकल्प को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में किसने प्रस्तुत किया था? ये प्रस्तुत किया गया था किसके द्वारा? तो ऑप्शन हम यहाँ पे किसे टिक करेंगे बताइए। ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही होगा ऑप्शन बी। ठीक है, जवाहरलाल नेहरू को टिक करेंगे ना, जवाहरलाल नेहरू, ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ उनतीस का ये था लाहौर अधिवेशन। अगला प्रश्न ये कह रहा है कि गांधी इरविन समझौता मुख्य रूप से किस कारण हुआ? तो करेक्ट आंसर हम ऑप्शन ए को टिक करेंगे, गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस की भागीदारी सहज करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कामागाटा मारू क्या था? तो देखिए ध्यान रखिएगा, कामागाटा मारू जो था एक कनाडा की यात्रा पर निकला जलपोत, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने सचिंद्र नाथ सन्याल द्वारा स्थापित हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का नाम बदल करके हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन कर दिया था? ये किसके द्वारा किया गया था? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, हम ऑप्शन किसे टिक करेंगे?
डी बिल्कुल करेक्ट है, चंद्रशेखर आज़ाद। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि युगांतर पार्टी का नेतृत्व किसने किया था? युगांतर पार्टी का नेतृत्व किया गया था जतीन्द्र नाथ मुखर्जी के द्वारा। अगला प्रश्न ये बनता है कि वरिंद्र कुमार घोष के क्रियाकलापों ने एक गुप्त क्रांतिकारी संगठन को बंगाल में जन्म दिया। तो सही आंसर होगा अनुशीलन समिति। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित सत्याग्रहों में से किसका नेतृत्व महात्मा गांधी ने नहीं किया था? तो सही आंसर है 1928 का बारडोली सत्याग्रह, इसका नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। अगला प्रश्न ये बनता है कि निम्नलिखित में से किस सत्याग्रह आंदोलन में गांधी जी ने प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लिया? प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लिया था किसमें? तो वाइकोम सत्याग्रह, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि जियातरंग आंदोलन कहाँ प्रारंभ हुआ? तो ध्यान रखेंगे जियातरंग आंदोलन जो प्रारंभ हुआ था वो मणिपुर से हुआ था, ऑप्शन यहाँ पे सी को टिक करेंगे, मणिपुर से। Next question one of the most important question है कि नमक सत्याग्रह के समय गांधी जी के गिरफ्तार हो जाने के पश्चात आंदोलन के नेता के रूप में उनका स्थान किसने लिया? उनका स्थान लिया गया था किसके द्वारा? अब्बास तैयबजी के द्वारा, ऑप्शन ए सही आंसर है। देखिए नेक्स्ट प्रश्न ये कह रहा है कि भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने गांधी के आंदोलन को राजनैतिक फिरौती कहा? राजनीतिक फिरौती कहा था किसने? लॉर्ड लिनलिथगो ने। अगला प्रश्न बनता है कि 14 जुलाई 1942 को कांग्रेस कार्य समिति द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव कहाँ पारित किया गया था? ये जो पारित किया गया था कहाँ पे? तो वर्धा में, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट वन बनता है कि अमेरिकी पत्रकार जो महात्मा गांधी के महात्मा गांधी के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान उनके साथ था, उनका नाम क्या है? उनका नाम हम कह सकते हैं लुई फिशर, ठीक है, लुई फिशर, ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने कहा था अच्छा शासन स्वशासन का स्थानापन नहीं है? स्थानापन नहीं है, ये बात कही थी स्वामी दयानंद के द्वारा। तो देखिए इस वीडियो में हम लोगों ने Modern history को भी कंप्लीट किया और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ बाकी वीडियो को नहीं देखा इस सीरीज का तो लिंक नीचे दिया गया डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। और मैंने आपको बताया था कि 500 Modern history का एमसीक्यू मैंने ऑलरेडी आपको अपलोड कर दिया, आप उसको भी देख सकते हैं। और Modern history को टॉपिक वाइज पढ़ना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, वहाँ पे आपको मिल जाएगा पूरा वीडियो Modern history का। करीब 22 से 23 वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखा है, जा करके देख सकते हैं। तो कुल मिलाकर बात यह है कि हम मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.
देखिए, मैं आपको बता दूं कि अगर आप बीपीएससी की ऑलराउंड प्रिपरेशन करना चाहते हैं एक ही जगह पे पूरे अच्छे तरीके से, तो आपको बीपीएससी ये मौका दे रहा है। बीपीएससी फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहा है प्री और मेंस के लिए 12 जनवरी से, बिल्कुल हिंदी में, ठीक है। तो आपकी तैयारी बिल्कुल अच्छे तरीके से हो जाएगी, आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपने इस बार प्री, जो कि बीपीएससी प्री दे दिया है, अगर आप मेंस की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो ये बैच स्टार्ट हो रहा है ग्यारह जनवरी से, जो कि लक्ष्य बीपीएससी करके आप इसको ज्वाइन हो सकते हैं, इनरोल कर सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि अगर आप जो कि बीपीएससी की तैयारी पूरी तरह से इंग्लिश मीडियम में करना चाहते हैं तो उसके लिए बीपीएससी फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहा है, जो कि इंग्लिश में आठ मार्च यानी आज से ये स्टार्ट हो चुका है। इसके बारे में आप पूरी अच्छे तरीके से जाकर नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक को चेक कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं कि एक बहुत बड़ी खुशखबरी आई है, अनूप कुमार सिन्हा जी जो कि Unacademy पे आ चुके हैं, तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी गर्व की बात है, ठीक है। मैं आपको बता दूं कि Unacademy का आप सब्सक्रिप्शन किस तरह से ले सकते हैं। सबसे पहले तो आपको Unacademy का डाउनलोड कर लेना है, आप जो कि लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से। उसके बाद अपना जो भी गोल सेलेक्ट करना चाहते हैं, जैसे बीपीएससी, तो बीपीएससी को सेलेक्ट करेंगे। बीपीएससी को सेलेक्ट करने के पश्चात आपको गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह सा पेज ओपन हो जाएगा और वहाँ पे आप अगर हमारा जो कि रेफरल कोड यूज़ कर सक करते हैं NIRANJAN10, तो आपको इंस्टेंट 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो देर किस बात की, आप अपनी तैयारी को अभी से स्टार्ट कर सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया, जा करके हमारी जो कि लिंक को चेक कर सकते हैं।